हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y seventy five Android mobile phone में आप जो है अपने bluetooth की कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने bluetooth को किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे bluetooth में कीप स्टॉपिंग लिखा हुआ आ जाता है। प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है, इसके लिए आपको जो है ना आपको ये bluetooth बंद कर देना है। यहाँ पर आपको बंद करने के बाद आपको एयरप्लेन मोड चालू करना है। पाँच से दस सेकेंड एयरप्लेन मोड चालू करने के बाद इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है ना। इसके बाद आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन होता है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। तो स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, रीस्टार्ट पे टैप कर देना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है रीस्टार्ट होने लग जाएगा, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के android सिस्टम पर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी दूर हो जाती है। जैसे कि मोबाइल फोन हैंग करता है, bluetooth में कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती, जिसकी वजह से हमारे bluetooth में कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आती है, ठीक है ना। तो आपको नेटवर्क सेटिंग कैसे रीसेट करनी है, देखिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth का ऑप्शन टैप करना है। तो आपको ये तीन ऑप्शन मिलते हैं, तीनों नेटवर्क सेटिंग होती है, वाईफाई, मोबाइल डेटा, bluetooth. तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपने जो भी स्क्रीन लॉक अपने फोन पे लगा रखा है उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है तो आपका ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है रीसेट ऑल नेटवर्क सेटिंग, तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को आप रीसेट कर देंगे तो आपकी bluetooth की जो कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलता है ये नेटवर्क एंड इंटरनेट का, इसे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको SIM card and mobile network पे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको अपनी सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको एपीएन के इस पेज में सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा पेज ओपन होगा रीसेट टू डिफॉल्ट का, इसे आपको टैप करना है। नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। तो आप इस तरीके से एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके bluetooth में जो कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट ना होने की वजह से हमारे मोबाइल फोन के android सिस्टम में कुछ कमियां आना शुरू हो जाती है। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट है या नहीं, ये आप कैसे चेक करेंगे, देखिए मोबाइल फोन का सबसे पहले तो आपको इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो आपके bluetooth की जो की स्टॉपिंग की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है। रीसेट कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा।
और आपके मोबाइल फ़ोन में जो bluetooth की जो कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये कि आपके फ़ोन में जितना भी ये जो ऐप्स है ना, इन सभी ऐप्स का आपको बैकअप लेना है, ठीक है। आपके मोबाइल फ़ोन के लगभग सभी ऐप्स में जो है बैकअप की सेटिंग मिल जाती है, ठीक है ना। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपको जो है ना कोई भी ऐप ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना है, इसके अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलेगी। तो यहाँ पर आपको टर्न ऑन बैकअप पे सिलेक्ट करना है, तो बैकअप का प्रोसेस जो है वो पूरा कंप्लीट कर लेना है, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों आपको सारे ऐप्स के बैकअप को एक साथ चालू नहीं करना है, आपको पहले तो एक ऐप को ओपन करना है, उसके अंदर बैकअप का जो सेटिंग है उसे चालू करना है, प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। फिर इसके बाद आपको दूसरा ऐप का बैकअप आपको चालू करके उसका भी प्रोसेस कंप्लीट करना है, एक एक करके करना है, ठीक है। चाहे आपको एक दिन, दो दिन, चार दिन लग जाए आपको, लेकिन सारे ऐप्स के बैकअप को प्रोसेस पूरा कंप्लीट कर लेना है। देखिए बैकअप लेने से फ़ायदा ये हो जाता है ना कि अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन को अगर रीसेट करेंगे ना तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो डेटा है वो डिलीट नहीं होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है आपको दूसरी बात क्या ध्यान रखने की, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको पहले से लिख के रख लेना है, ठीक है ना। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं रीसेट करने से पहले। तो ये सारे प्रोसेस आप फॉलो कीजिए तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो bluetooth की कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है आपकी सॉल्व हो जाएगी।